हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। आज के करंट अफेयर सेशन में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं indian railway current affair, जो हमारी 500 सीरीज़ चल रही है उसका पार्ट फोर है। इसमें पूरी अपडेटेड लिस्ट है। उम्मीद करती हूँ इससे पहले कि आप देख चुके होंगे ऑलरेडी। जिसने नहीं देखी जाके देखना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आई बटन में दे दूँगी। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज़ चल रही है वाली, ठीक है। चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। So the first question is, भारतीय रेलवे 2023 में अपनी पहली घरेलू स्तर पर उत्पादित हाइड्रोजन संचालित ट्रेन लॉन्च करने के लिए तैयार है। रेल मंत्रालय के अनुसार आने वाली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनों को क्या कहा जाएगा? तो ये अपनी पहली चल रहा है कि भारत में ऐसा हाइड्रोजन संचालित ट्रेन तो अपने में ही इम्पॉर्टेंट हो जाती है। तो वो बोल रहे हैं उन ट्रेनों को क्या कहा जाएगा जो हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन होगी, उनको बोला जाएगा वंदे मेट्रो, ठीक। नेक्स्ट है, भारत के रेल बजट 2022-23 के अनुसार वित्त मंत्री ने तीन वर्षों में 400 नई वंदे भारत ट्रेनों के उत्पादन की घोषणा करी है और डैश किलोमीटर रेल नेटवर्क को कवच के तहत लाया जाएगा। कितने किलोमीटर रेल नेटवर्क को कवच के तहत लाया जाएगा? तो 2000 किलोमीटर, ठीक। चलती ट्रेनों की सुरक्षा बढ़ाने के लिए भारतीय रेलवे ने स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली बनाई जिसे कवच के नाम से जाना जाता है। कवच घने कोहरे जैसे प्रतिकूल मौसम की स्थिति के दौरान ट्रेन संचालन में सहायता करता है। आवश्यकता पड़ने पर स्वचालित रूप से ब्रेक लगाने, कवच ट्रेन की गति पर बेहतर नियंत्रण सुनिश्चित करना, संभावित दुर्घटनाओं को रोकता है। आपको पता है जब बहुत क्या है कोहरे वगैरह हो जाते हैं विंटर्स में तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है ट्रेन में, तो इसीलिए कवच नाम दे दिया गया है, ठीक है, ताकि वो कवर कर सके। नेक्स्ट है, रेल टेल ने भीड़ भाड़ वाले स्थानों के लिए क्लाउड एक्सटेल के साथ साझेदारी कर अगस्त 2022 में किस रेलवे स्टेशन पर भारत का पहला साझा रेडियो नेटवर्क समाधान शुरू किया? अपने में ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत का पहला रेडियो नेटवर्क समाधान शुरू किया है। कहाँ पर शुरू किया गया है? मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन पे। नेक्स्ट है, जुलाई 2022 में कौन सा रेलवे स्टेशन स्ववर्धित वास्तविकता स्क्रीन से लैस होने वाला, ऑगमेंटेड रियलिटी स्क्रीन से लैस होने वाला भारत का पहला रेलवे स्टेशन बन गया है? छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस। क्योंकि ये बहुत बड़े टर्मिनस हैं तो इसीलिए यहाँ ज़्यादा ऐसे काम होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, कौन सा रेलवे जोन अपने सिस्टम से सभी मानव रहित रेलवे क्रॉसिंग को ख़त्म करने वाले भारतीय रेलवे का पहला जोन बन गया? Eliminate all unmanned level crossing, ठीक है। तो कौन सा ऐसा जोन बन गया है जिसने सभी मानव रहित रेलवे लेवल क्रॉसिंग को ख़त्म करने, क्योंकि आपको पता है जो रेलवे क्रॉसिंग है जिनका कोई काम नहीं है उन पे ऐसे लोग ट्रेवल करते हैं आराम से, फिर खाली दुर्घटनाएं होती हैं, ठीक है, तो उनको ख़त्म करने की बात की गई है। तो ऐसा भारत का कौन सा पहला जोन बन गया है, ये क्वेश्चन पूछ रखा है। वेस्ट सेंट्रल रेलवे, पश्चिम मध्य रेलवे।
नेक्स्ट है, आरपीएफ ने रेलवे परिसर पर नो पार्किंग क्षेत्रों में लंबी अवधि के लिए पार्क किए गए सभी वाहनों की पहचान और सत्यापन करने के लिए अगस्त 2019 में डैश अभियान शुरू किया गया है। कौन सा अभियान शुरू किया गया है? ऑपरेशन नंबर प्लेट, ठीक। नेक्स्ट है, सितंबर 2020 में माल ढुलाई को बढ़ावा देने के उपयोगों के लिए तहत किस रेलवे जोन ने फ्रेट सेवा नामक एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये दक्षिणी रेलवे ने, सदर्न रेलवे ने शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनवरी 2021 में निम्नलिखित में से किस स्टेशन के बीच पहली डबल स्टेक लॉन्ग हॉल 1.5 किलोमीटर लंबी कंटेनर ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है? ठीक है, first double stack long haul 1.5 kilometre long container train, देख सकते हैं आप, ये ऐसे दिखती है। ठीक है, तो कहाँ पर झंडी दिखाई गई है, किस स्टेशन के बीच पहली झंडी दिखाई गई है नरेंद्र मोदी जी ने, ये क्वेश्चन पूछ रखा है। तो ये है हरियाणा से राजस्थान, हरियाणा के न्यू अटेली से राजस्थान के न्यू किशनगंज के बीच इसको हरी झंडी दिखाई है। ट्रेन को वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के 360 किलोमीटर लंबे रेवाड़ी मदार सेक्शन में चलाया जाना है। यह ट्रेन 1.5 किलोमीटर लंबी है। नेक्स्ट है, अगस्त 2020 में भारत ने रेलवे संग्रहालय निम्नलिखित में से किस स्थान पर राष्ट्र को समर्पित किया गया है? रेलवे म्यूजियम कहाँ पर? हुब्बाली में। ठीक है, तो यह उत्तरी कर्नाटक में अपनी तरह का एक पहला संग्रहालय है और मैसूर जो कि कर्नाटक में ऐतिहासिक रेलवे संग्रहालय के बाद दक्षिण पश्चिम रेलवे में दूसरा है। ठीक, नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अप्रैल 2022 में भारत और किस देश के बीच जयनगर कुर्था रेलवे सेवा का उद्घाटन किया है? नेपाल में। महाराष्ट्र में निम्नलिखित में से किस खाड़ी में भारत की पहली ट्विन ट्रैक समुद्र के नीचे रेल सुरंग का निर्माण किया जाएगा? तो आप देख सकते हैं ये, ठीक है, तो सुरंग बनाई गई है, उसके नीचे से रेल ट्रेन शुरू हो रही वाली है, वो भी ट्विन ट्रैक। ठीक है, तो सबसे पहली, और कहाँ पर हो रही है वो? थाने क्रीक में। ठीक है, थाने क्रीक में। तो टनल की लेंथ होगी सेवन किलोमीटर लॉन्ग। यह Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor bullet train corridor पे 21 किलोमीटर लंबी सुरंग का एक हिस्सा है। नेक्स्ट है, कोरोमंडल एक्सप्रेस और दो अन्य ट्रेनों के ट्रिपल ट्रेन दुर्घटना में बड़ी संख्या में लोगों की जान गई और घायल हुए। ट्रिपल ट्रेन दुर्घटना कहाँ हुई थी? बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आया था, ये तीन ट्रेन टकरा गई थी एक दूसरे से, बहुत बड़े बल्क में दुर्घटना हो गई थी। कहाँ पर हुआ था ये क्वेश्चन पूछ रखा है, बालासोर में, जो कि उड़ीसा में है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, बहुत न्यूज़ में आया था। नेक्स्ट अगस्त 2022 में भारतीय रेलवे द्वारा चलाई गई अब तक की सबसे लंबी और सबसे भारी मालगाड़ी कौन सी है? सुपर वासुकी।
भारतीय रेलवे ने सबसे लंबी मालगाड़ी सुपर वासुकी 3.5 किलोमीटर लॉन्ग का सफल प्रशिक्षण किया। सुपर वासुकी का प्रशिक्षण छत्तीसगढ़ के कोरबा, नागपुर के राजनांदगांव के बीच किया गया और इसको ऑपरेट किया गया south east central railway zone के द्वारा। ठीक, नेक्स्ट है, ट्रेन दुर्घटनाओं से बचने के लिए भारतीय रेलवे द्वारा कौन सी ट्रेन सुरक्षा प्रणाली शुरू की गई है? तो यह है ट्रेन नेत्रा। ठीक है, ट्रेन नेत्रा, ट्रे ट्रेन नेत्रा की आप, ट्राई नेत्रा की आप अगर फुल फॉर्म देखेंगे जरूर पूछा जाता है abbreviation, terrain imaging for diesel driver infrared enhance optical and radar assisted system. जनवरी 2022 में किस देश ने ट्रेन से बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च की है? साउथ कोरिया ने। ठीक, मई 2018 में निम्नलिखित में से कौन सा रेलवे स्टेशन पूरी तरह से सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला स्टेशन बन गया है? वो भी पहला स्टेशन बन गया है, तो वह है गुवाहाटी रेलवे स्टेशन। आपको पता है इसमें मैं पूरा 2020, 18, 19 सारा डिटेल में 2023 तक, क्योंकि 2022-23 तो आपको करंट में पूछा जाएगा, लेकिन उससे प्रीवियस का आपको स्टैटिक के रूप में पूछा जाएगा कि जब 2018 में ऐसा हुआ था तो कौन सा पहला स्टेशन बन गया था, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये पूरी सीरीज, जरूर देखिए इसको। नेक्स्ट है, दिसंबर 2021 में किस राज्य ने झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदल के वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया गया? नाम बदलने वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं, तो ये उत्तर प्रदेश में हुआ है। ठीक, जून 2023 में भारतीय रेलवे के किस क्षेत्र ने अपने डीजल इंजनों का नाम शहीदों की अदम्य भावना और वीरता को श्रद्धांजलि के रूप में उनके नाम पर रखा है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उत्तर रेलवे क्षेत्र ने। ठीक, जुलाई 2019 में प्लान बी नामक किस रेलवे जोन की रणनीति ने भारतीय रेलवे में सर्वश्रेष्ठ नवाचार पुरस्कार जीता है? तो वो है अपना नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे, पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे ने। ठीक, हाथियों को रेलवे पटरियों पर मारे जाने से बचाने के लिए प्लान बी एक प्रवर्धित प्रणाली है जो मधुमक्खी के झुंड की भनभनाहट की आवाज़ निकालती है। तो इससे क्या होगा, जो हाथी हैं वो बिल्कुल डिस्टर्ब हो जाएंगे और वहाँ से चले जाएंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस रेलवे को एफ एस एस ए आई द्वारा देश के पहले ईट राइट स्टेशन के रूप में प्रमाणित किया गया है? ईट राइट स्टेशन, खाने वाला, ठीक है, ईट राइट स्टेशन के रूप में प्रमाणित किया गया है मुंबई सेंट्रल को। नेक्स्ट है, जून 2023 में कौन सा रेलवे स्टेशन पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे के तहत एफ एस एस ए आई से ईट राइट स्टेशन प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला रेलवे स्टेशन बन गया? रेलवे स्टेशन का नाम पूछ रखा है, गुवाहाटी रेलवे स्टेशन। इसके बारे में हम देखते हैं। अगर हम एफ एस एस ए आई की देखें full form, the food safety and standard authority of India ने यात्रियों को उच्च गुणवत्ता वाले पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने के लिए गुवाहाटी रेलवे स्टेशन को ईट राइट स्टेशन प्रमाणन से सम्मानित किया है। ठीक है, अब जो सबसे high number of certified railway station है वो मध्य प्रदेश में है, जहाँ 18 रेलवे स्टेशन वहाँ हाईएस्ट नंबर पे सर्टिफाई हो चुके हैं, और राजस्थान और दिल्ली में 7 ईट राइट स्टेशन है।
नेक्स्ट है, जून 2022 में भारत का पहला सेंट्रलाइज एसी रेलवे टर्मिनल किस शहर में खोला गया है? तो बेंगलुरु में, ठीक है, बेंगलुरु, कर्नाटक के बेंगलुरु में sir M Visvesvaraya railway station Bharat का पहला केंद्रित एसी रेलवे स्टेशन पूरा पूरा रेलवे टर्मिनल बन गया है एसी सेंट्रलाइज, ठीक है। सो नेक्स्ट है, जुलाई 2020 में भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड ने डैश में भारतीय रेलवे के पहले सौर ऊर्जा संयंत्र को सफलतापूर्वक चालू किया है, तो बीना, ठीक है। तो भारतीय रेलवे ने बीना, जो कि मध्य प्रदेश में है, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड द्वारा 1.7 मेगावाट सौर फोटोवोल्टिक संयंत्र चालू किया गया है। नेक्स्ट है, सितंबर 2019 में निम्नलिखित में से किस रेलवे एक्सप्रेस में भारतीय रेलवे द्वारा पहली बार पेट पॉलीथीन टेट्रापैलेथेट बोतल क्रश मशीन स्थापित की गई थी? ठीक, मुंबई राजधानी एक्सप्रेस में। तो पश्चिमी रेलवे, वेस्टर्न रेलवे ने पहली बार मुंबई राजधानी एक्सप्रेस में पॉलीथीन टेरेफेथलेट बोतल क्रॉसिंग मशीन लगाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, रेलटेल कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के चेयरमैन एंड एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? संजय कुमार जी को, ठीक है, संजय कुमार जी को एमडी एंड चेयरमैन नियुक्त किया गया है रेलटेल कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के, ठीक है। तो यहाँ तक के 500 सीरीज़ जो चल रही है उसका पार्ट फोर है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत हेल्पफुल आप लोग के लिए। उम्मीद करती हूँ आपको काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।